देश वीडेश की सभी छोटी बड़ी ख़वरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना बिलकुल भी न भूले क्योंकि हर ख़बर पर है हमारी पहली नजर प्रितिका के माईके वालों ने सस्रौल वालों पर दहेज की वज़ा से बेटी को चहर देकर मानने के आरोप लगाते वे थाने में तहरीर दी जानकारी के अनुसार देवन्या थाना छेत्र के गामराट निवासी विजयपाल ने अपनी बेटी मृतिका गीता देवी की साधी चार साल पहले नगर के महला गोटिया से निवासी च्वाला प्रिशाद के बेटे विश्नु के साथ की थी प्रितिका के भाई चंडरपाल ने पुलिस को दी तहरीर में बताया कि उन्होंने साधी में अपनी हैस्यत के अनुसार दान बहीज भी किया था जिसके बाद अक्सर सस्राल जन दहिज कम लाने को लेकर उसे ताने देते रहते थे और दो लाग रुप्ये और लाने को लेकर प्रतारिज करते रहते थे इस बीच महिला को एक बच्चा हुआ जिसके बाद महिला को दो लाग रुप्ये और दहिज लाने की मांग करते वे घर से निकाल दिया गय 13 नवेंबर को किसी अंजान व्यक्ति के फोन आने पर उन्हें बताया गया कि उसकी बहन को सस्ट्राल वालों ने मार दिया है माईके वालों के पहुचने पर सस्ट्राल जिन फरार हो गए जिस पर भाई ने पुलिस को सूशना दे कर गंभीर हालत में महिला को CSC भरती कराया जहांसे उसे लखनौ रफर कर दिया गया भाई की तहरीर पर पुलिस ने बीते सप्ता हत्या की प्रयास का मुकदमा दर्ज किया था लखनव एक मेडिकल कॉलेज में महिला की इलाज के दोरान वीती रात मौत हो गई आप देखरें बरेली से साहित अंसारी की रिपोर्ट दो लोग आये थे लेकिन लोगों ने नहीं माने लड़की को बहुत ज्यादा तंक किया इसके बाद में मैं रिच्छा इस्ट्रस जागे निकलाता तब तक इस लड़की ने अपना हाथ काट दिया फिर इनने पैसे दिए कि लाज के लिए पैसे तिये और माल किस्टबाया कि फिता इसके बाद में अब आके जवरग इसको जहर दे गिया रोड़ा कहीं आई यहाँ ठोड़के भाग गया फिर यहां से रेफर कया ब्रेली के लिए परेली से लेके बरेली तीन-चार दिन इलाज चला फिर वहां से रेवर करके लखनों उसकी जहते हैं अब यह चाहते हैं उसका एक बच्चा उसको भी इंसाम मिले और लड़की को भी इंसाम मिले फिलाल खबरों में इतना ही आप हमाई साथ बने रहें आप से फिरोगी मुलाकात ऐसी विसेज खबरों के साथ नमस्कार हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक उन दबाना विल्कुल भी न भूलें क्यूंकि हर खबर पर है हमारी पहली नजर